हुआ हेलो फ्रेंट्स तुड़े इस त्राइब जुलाई 2020 लेट स्टार्ट अवर दा हिंदू डिसकुसंस तो आज हमेरे आठ टॉपिक्स डिसकुस करने एडिटोरियल और मेन टॉपिक्स में साथ टॉपिक है सौरी इसके अंदर नैट ग्रीड आएगा नैट ग्रीड अपक टैन सेंट्रल एजेंसी को हेल्प करेगी इंक्लोडिंग रॉव फिर इमिग्रेंज इन सी उसके अंदर सारे क्रिमिनल्स या फिर जिसके भी आफायर से ओल अवर इंडिया में सब कुछ उसमें अपडेटेड होंगे उसके बारे में लग रीटेल हम पारेंगे फिर सीस्टी कोटा में जो बेनफिट्स मिलता है सीस्टी सेड्यूल का सड्यूल ट्रायब कंडिडेट्स को वही सेम एजडी रिलैक्सेशन वहापको है बहलों हैंडिकप स्टूरेंट को भे मिला करेंगे इसके ओपर एक सुप्रीम कोट करने ना एक जज्जमेंट इसके बारे म परेंगे फिर निप्लोमाटिक बैग क्या होता है यह एक्चलिए प्रिलिम्स का एक topic है जो कि आज एक ऐस्ट्रा न्यूस में कि इसका जिक्र हुआ था तो यह आ सकता है diplomatic topic बैग क्या होता है क्योंकि काफी strategic इसके अंदर smuggling वहारी थी gold की काफी strategic प्रकार से इंडिया ग्लोबली इसे सोलार एलाइंस खोला था हमने फिर इसके बाद अभी पैंडमिक के टाइम पे अभी काफी ज़्यादा इन्वार्मेंट पॉलिशन कम है तो किस प्रकार से इंडिया और ज्यादा इसके अंदर इंवेस्ट कर सकता है इंडिया इंडिया इस बीच में इस इन दोनों के टसल में फायदा उठा सकता है इसके उपर यह टॉपिक है यू मतलब यूरोपेन यूनियन तो इसमें तीन-चार-पांच इंटरनाशनल जेनाउंड लोगों के भी टैलोक्स हैं जो दोनों तरफ से चाइन और यू के तरफ स आप बिल्कुल अपने आंसर में इसको कोट कर सकते हो खास करके जो इंटरनाशनल रिलेशन्शिप के जो स्टुडेंट है पी एस आयर जिनका ऑप्शनल है उनके लिए काफी अच्छा एक आर्टिकल है फिर हम लोग देखेंगे नर्चिरिंग सिटिजन्स ऑन सोसल स्टेड इस तो जैसे सी बीसे का जो अभी पैटन चेंज हो गया है जो अभी जो सिलेबस उसमें कम हो गया है तो इसके उपर हामिन अनसारी जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट रह चुक है है फॉर्मर उनका अर्टिकल है देखेंगे हम लोग फिर हार्डली होर्डली स्मार्ट अब अब लोग कितना ज्यादा ग्लोबली और नैशनली डिमस्टिकली इसमें जूज रहे हैं तो इसमें इन्वेश्टमेंट की काफी ज़्यादा जुरत है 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 फिर इसी से रिलेटेड हम लोग कुछ कुछ ऐसे प्रिलिम्स के फैक्स भी भरेंगे जो हम लोग हमेसा इसमें इसमें पर आपका रिवाइस हो जाएगा फिर जो बीच बीच में अगर कुछ वैसे टर्म्स मिलते रहेंगे दा हिंदु वो इसको देखता करेंगे तो हम लोग सुरू करते हैं सबसे फॉर्स टापिक हाँ है नर्चरिंग सिटिजेंस और सोसल स्टेडिस तो यही आर्टिकल जो है वो हामिद अंसारी साब ने लिखा है जो हमारे वाइस प्रेसिंटर है चुके हैं इंडिया में इंडिया के दोजार स से 2017 तक दस साल तक तो इसमें यह कहते हैं कि जो अभी फिलाल बहुत बड़ा एक जो सिलेबस को डंप किया गया है स्टुडेंट्स के लिए सीब्यसी बोट्स के लिए तो इसके अंतरगत जो कोर कॉंसेप्ट से बहुत सारा वो भी लैक कर रहा हाला कि सीब्यसी अपने तरफ से बताता है एक नाइन फीचर डिस्क्रिप्शन उसने निकाला है अपनी वेबसाइट के उपर जिसमें वो बता हमारे केरिकुलम से और जो केरिकुलम है वो इसके बाद वो यह बहुत सारे ऐसे फीचर जो है जो प्रेयांबल में हमारे इंडिया के बता हुए हैं वो सब भी हम लोग इसके अंदर इनकलकेट करके उनकी लर्निंग आगे बढ़ाएंगे फिर आइटम फोर जो है जो सैलेंट फीचर जो वेबसाइट में निकाला है वो यह भी कहता है कि हम चाहते हैं कि नर्चर हो लाइफ स्किल और जो पी प्रिस्क्राइब करकुलर है उसके अंदर हम लोग कोडिनेट करे सारे एक्टिविटी जो कि एक बच्चे की सेल्फ स्टीम इंपेटी यह सब सारा कुछ अपने कल्चर डिफरेंट कल्चर की प्रती वो उसके जागरुक करती है यह दिखे वर्ड यह डिफरेंट कल्चर है यहां पर इसके उपर अभी फिर आगे यह रिखते हैं राइटर व यहां पर क्या लिखते हैं यहां पर इसके उपर एक लेयर बनाकर एक संगठे कोई चीज हो जैसे कि हमारा जो ग्राउंड है स्वाइल जो हमारा वो कंपोजिट इस्ट्रक्चर यह नहीं कि डिफरेंट मतलब ठीक है डिफरेंट इसमें है बहुत सारे लेयर जो अलग लेकिन वह कहां पर जाकर खतम होता और कहां से सुरू होता है यह जब आपको पता न और पानी उनको आप अलग नहीं कर सकते हो यह मतलब होता है कंपोजिट का जबकि सैंड एन वाटर अगर आप मिक्स करते हो पानी में अगर अगर आप वह बालू गरालते हो तो वह डिफरेंट आइटम्स है उसको आप डिफरेंट बता तो कि वह दोनों को आप इसली सेपर कि शॉटर वर्जन ऑफ सी बीए सी केरिकुलम जो है वो एक तरीके से इस चीज़ को जो ब्रिज कर रहा है वो बिलकुल भी हमारे constitutional values को undermine करता है और इस तरीके के जो values को अगर आप undermine करेंगे तो बिलकुल भी आपके जो जो से हमारे fundamental duties बताता है कि scientific temper humanism और यह सब सारा कुछ को नहीं वो दरसाता है और वो चीज को आपका कहीं ना कहीं वो चीज वो अपने fundamental या constitutional values को आगे चलके जो है जो उनको नहीं पढ़ाएंगे अपने बच्चों को क्योंकि यह किसी भी democratic society के अंदर जो methodology है nurturing का मतलब किसी बच्चे को पढ़ाने का उसको बढ़ा करने का वो बहुत ही ज्यादा significant होता है और किसी भी pandemic के वैसे या फिर कोई एक मामारी के वैसे इन सब चीज को आप पीछे नहीं सोग सकते क्योंकि अगर वो जैसे याद करते हैं 61st amendment 1988 में हुआ था दोस्तरा हमारे इंडिया में हमारे इंडिया में सुरू से लेकिन पहले 21 साल की उम्र हुआ करती थी लेकिन फिर बाद में उस समय ऐसा कहा गया राजीव गांदी के प्राइम मिनिस्टर के टाइम पे कि 21 से घटा कर 18 साल कर दे कि अभी के हमारे यूथ हैं वह काफी जादा अवेर हैं अपने fundamental rights के बारे में अपने society political regimes के बारे में तो वो इसमें भाग ले सकते हैं तो उस समय ऐसा क्यों कहा गया क्योंकि हमारा वो उस टाइम पे ऐसा हमारा curriculum था सीब यसी का क्लास 12 जो है वो किसी कोई बच्चा 16-17 साल तक पढ़ लेता था तो इस वज़े से हम लोग पॉलिटिकली जो conscious थी हमारी जो यूथ है वो तो जिस व द्यूटीज है तो फिर उसके बाद क्या है प्राइवेट किसी दूसरे जगह से वह सीखने एकोसिस करेगा जहां पर हो सकता है कि वह प्रिजूद्यूस हो जाए डेमो गुलाई गोगली मतलब यह ऐसा है कि जैसे बाइचांस कोई भी अपना प्रोपगांडा चला देता है किसी भी तरीके का जैसे कि आप जैसे देखते हो गया आजकल ETC किसी भी तरीके प्रोपगांडा बीना किसी फैक्ट्स का जो वाट्सएप उनिवर्स्टी पर चलता है तो यह सारा कुछ जो है वह ऑथराइज नहीं है अथेंटिक नहीं है तो वह कुछ भी कोई भी अपने प्रोपगेंडा चला सकता है और आपका एक एक आप किसी धारना से ग्रसित हो सकते हो आप वाइलेंट हो सकते हो या फिर अपने कॉंस्टीशन से आप हेट कर सकते हो तो यह सब काफी मतलब इनफॉर्म्ड वोटर के लिए बहुत ज्यादा घातक साबीत हो सकता है और हमारे इंडियार के लिए बहुत ज्यादा घास हो क्योंकि वह पहले कहते हैं कि पहले भी ऐसा हमारे गॉवर्मेंट में बीजेपी सरकार में ऐसा जो ड्राफ नैशनल एडिकेशन पॉलिशे 2019 साय था उसमें जो मेसेज आया था मिनिस्ट्री आफ होमें रिसोर्स डेवलपमेंट क हो हर एक बच्चा के अंदर फिर आपका कमिटमेंट हो उसके लिबर्टी मतलब वो कमिटेड हो लिबर्टी और फ्रीडम के लिए एक्वालेटी के बारे में समझे जस्टेस फेरनेस इंपरेसिंग डैवर्सिटी प्लॉरायर्टी इंक्लूजिवनेस यह सब सब का बारे में वो समझें कि स्पिरिट आफ इनकल सोचल रिस्मोंसिवलिटी क्या होता है स्पिरिट आफ सर्विसेज क्या होता है फिर साइंटिफिक टेंपर क्यों डवलप करने की जूरत है क्यों हम लोग को रैशनल सब चीज के बारे में डैलोग देने की जूरत है हर चीज के बारे में जिसके बारे में scientific researches है, proved है, वो सब हमें बताने की ज़रत है, हम लोग वैसे ही कुछ भी unborn नहीं हो सकते हो, बस खले अपने emotions के प्रती या फिर किसी regional धारना के से ग्रसित हो करके, तो यही सब जब अगर आपका develop होगा, तब जाके आपके देश में unity और integrity आप देख सकते हो, ठीक उसी article, उसी draft के अंदर आपका page number 231 में यह भी लिखा हुआ है, और extended objectives के बारे में बताया है, जिसमें वो mention करते हैं कि diversity, plurality of human, फिर fred, paternal spirit, फिर scientific tempers, और भी बाकी commitment जो हैं, जो कि rational dialogues को, वो commit करते हैं, आगे जाके उसको और भी ज़्यादा pronounce करते हैं, last में conclusion में यह कहते हैं, वो कि अगर आप इन सब चीजों से आप अपने जो upcoming generation है, उनको citizenship का आप training नहीं दोगे, तो आपका जो objective है, किसी भी constitutional values का जो main objective है, वो undermine हो जाएगा, BGP की संकल 15 भी जो है, 2019 में वो कहा करते थे ऐसे अपने भासन में, कि एक objective होना चीए good governance का, ताकि आगे जलके जो हमारा next generation है, वो भी good governance कर सके, तो ये करीब करी framework है हमारा good governance का, तभी जाके ये हमारे next generation को भी help करेगा, तो next generation को ये require है, कि good citizen अगर वो बनना चाहते हैं, तो उसके लिए काफी जादा educated citizens निकल करके आए, और उनको तभी जाक्यों कि अगर वो educated होंगे, तभी आगे जलके जो है, वो good governance वो भी provide करवा पा तो ये हमारा article था, और फिर next article हमारा है, hardly smart about the urban healthcare, तो ये जैसे आपको बता होगा कि 5 साल हो गए हमारे smart city declare करने का, लेकिन अभी फिलाल देख रहे हैं हम लोग की, जो major cities है हमारे बैंगलोर, मुंबई, चेन नहीं, उनमें ही जादा pandemic का कहर है, और इस वज़े से जो अभी फ employment है, वो सारा कुछ वो lockdown की time पे खतम हो चुका है, जिसके वैसे वो काफी ज़्यादा uncertain future को face कर रहे है, तो फिलाल जो है कि urban dreams जो है, उसको अगर आपको फिर से ससक्त करना है, फिर से अगर और भी ज़्यादा अच्छा policies में attention देना है, तो government को अभी ज़रुत है कि वो urban development, national level पे urban development पे और बढ़िया policies बना है, smart city policies, mission जो था हमारा पहले, उसका 5 साल हो चुका है, जून 2020 के अंदर, smart city में क्या-क्या points थे, निनको नहीं याद है, वो इसमें ये data से grabs कर सकते हैं, कि किस प्रकार से हम लोग technologically driven, एक city के projects बना रहे थे, इसमें 21st century education हो, inclusive society हो, embrace करे हम entrepreneurship innovation, productivity और local government, local and global interconnectedness, हम लोग इंशोर करवा सकें, इसमें बहुत सारा एसकारडा और ये सब सारा कुछ टेक्नलोजी इसमें यूज हो रहा था, तो ये सब सारा कुछ हम लोग इंशोर करवाने का, और smart environment, जिसके अंदर green buildings, green energy, और green urban planning, green building, green energy मतलब कि जिसमें ज्यादा हम लो renewable energy resources, यूज करें, जिसके अंदर बहुत सारे पार्क भी बनाया गया थे, आपको याद होगा पूने में कितने सारे पार्क थे, जिसके अंदर सारे जितने भी जो लाम्स थे, वो सब solar बैटे से चार्स थे, तो उस वो सब green energy के अंदर आता है, और बहुत सारे जो बिल्डिं आता, सो सिटी सेलेक्ट हुए थे, लेकिन उनमें आज के डेट में कितने implement हो गया हैं और कितने अभी पूरे हो गया हैं, तो अभी एक urban ministry of housing and urban affairs के तरफ से एक data आया था, जिसमें उनने बताया कि 5151 smart city project across 100 cities पारित हुए थे, जिसके अंदर करीब-करीब 4700 projects जो है, टेंडर उसका दे दिया गया था, जिसमें 1668 project जो है, वो complete कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद भी इसके अंदर expenditure जो है, करीब-करीब इतना करोर पड़ा है, और उसके अंदर बहुत सारे projects जो अभी बहुत जादा अभी वो pipeline में हैं और वो pending है, और bullet trains जो और smart city ये दोनों काफी जादा buzzword रहते थे कुछ दिन, कुछ साल पहले, एक-दो साल पहले, हर मतलब करीब एक-दो-तीन किसी rally में कोई ना कोई बोली जाता था इसके बारे में, लेकिन अब वो सब के बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, in fact, जो इनके जो infrastructure के जो जो terms, जो rooms थे या फिर जो उसमें हम लोग जो provide कर वाय थे, ऐसे कि उसके अंदर smart city mission के अंदर एक room होता था, जिसके अंदर हम लोग पूरे city का जो surveillance है, वो लोग एक room से control कर सकते है, SCADA के थूरू, SCADA एक software होता है, जिसके अंदर आप लोग जहां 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 automation वाला structure आप लगायो, census लगायो, वो सब का एक जगा पर monitoring कर सकते हो, आप एक जगापे computer पर देख सकते हो, बहुत सारे computer room होगे, बहुत सारे computer होंगे एक room के अंदर, उसके अंदर आप सबको monitor कर सकते हो, वो जो जगा है, उस चीज को war room के लिए use किया जा रहा है, monitoring के लिए war room मतलब कि spread of virus कहा हो गया, किस जगा पर कैसा विवस्ता है, कहां बंदोबस्त है, कहां पर पुलिस चाहिए, कहां पर नहीं चाहिए, इस प्रकार से हम लोग उस चीज को यूज कर रहे हैं, और इसमें आप देखे, करीब करीब 69 ऐसा प्रोजेक्ट्स है, आपके टोटल 5000 में, जिसके अंदर जो हमारा मिसन मोड पर हेल्फ infrastructure काफी बढ़िया है, और उस टाइम पे भी स्मार्ट सिटीज में आपका जब बजट जो दिया गया था, तो उसमें पूरे बजट का सिर्फ 1% ही टोटल मिसन कॉस्ट में, सिर्फ 1% ही आपके health infrastructure के उपर खर्ज करने की बात कहे गई थी, लेकिन अभी इस समय हम लोग करें, तो उसके अंदर में गवर्मेंट जो है, अभी फिलहाल बहुत जादा इसके अंदर काम करने का जरूरत है, क्योंकि 74th amendment भी जो हुआ था, जिसके अंदर आपका 18 functions बताया गया था, municipality का, जिसके अंदर इस amendment के थूरू हमने urban local bodies और city government के lowest unit of governance, जो हम लोग cities और towns में, municipalities क तो हमने जॉइन किया, मतलर add किया था हमारे constitution के अंदर, तो उसमें भी काफी ज्यादा कम्या हैं, जो कि उतने दिन से हम लोग देखते आ रहे हैं, इस वाले article के नीचे आप पूर बिल्कुल मैंने अगदम process way में, structural way में उसके बार में कम्या को लिखा है, वो आप देख सकत तो फिलाल article में देखते हैं, कि यह क्या कहते हैं, वो यह कहते हैं कि जितनी भी कम्या हैं, उनको strengthen करने की बहुत ज़रुत है, क्योंकि अभी COVID-19 के टाइम में हमें ground level पे हम एक्सपोस हो चुके हैं, हमारे कितनी weaknesses हैं, हमें urban local bodies को और भी जादा financially administrative powers देने की ज़रुत है, क्य क्या हुआ और कैसी करके क्या trace करना है, किसको अगर वो आदमि कहां से कहां गया, कहां से कहां, यह सब सारा कुछ काम है वो आशावर कर ई करती है, और आशावर का आपको पता है कि इतना कम उनको गौन को सरकार कर रही है, और भी बाहर, जैसे जहारखंड और उरिशा, ये लोग अभी कुछ धिन पहले से सुरू कर चुका है, तो हमें बाकी स्टेट्स में भी यह चीज ज़रुरुत है कि हम लोग अश्राक वरकर को और भी ज्यादा स्टेंधन करें और जैसे कि वो states कर रहे हैं livelihood missions चला रहे, urban livelihood missions communities तो उसके वो काम भी बाकी के states जो है इंडिया के वो काम करना शुरू कर दे, क्योंकि अभी इस टाइम पे national urban livelihood missions and national urban health missions इनकी बहुत ज़्यादा ज़रुत है इनको strengthen करने की और तभी जो है कि job जो है वो आम जनता के पास आप आए और आम जनता जो है और भी बढ़िया तरीके से health sector में या फिर और भी जैसे अगर खर्च करेंगे तभी demand बढ़ेगी और economy जो है आपका वो बूस्ट करेगा जो हमने कुछ दिन पहले discuss किया था तो क्योंकि अगर आम जनता के पास पैसे नहीं होंगे तो खर्च कहां करेगा खर्च नहीं करेगा वो वो समान नहीं कर देगा तो industries बनाएंगी क्या बनाएंगी नहीं तो फिर महां पर भी करक्स आगा तो जिस वैसे अभी फिलहाल improve करने के बहुत जादा ज़रूरत है जो health और livelihood missions है पूरे इंडिया भर में उन सब जगह पर तो रिलेटर स्टेडिस मे जो है वो वर्सगार्ट थी quarter century की और उसके अंतरगत क्या-क्या limitations है उसके क्या-क्या powers है जैसे की limitations यह है कि उसमें थोड़ा सा power की problem है जैसे mayor जो है वो elect तो किया जाता है लेकिन ceremonial head है उसकी उतना ज्यादा powers रहती नहीं है district district जो bureaucrates हैं वही ज्यादा कॉछ उसमें समालते है आजकल उसमें parties को भी display करना शुरू कर दिया लेकिन फिर भी उनको उतना ज्यादा head मतलब उतना ज्यादा powers मिलता नहीं है तो वो इस वज़े से revenue structure और यह सब सारा कुछ में अपना एक authority authorized मतलब तरीके से planning करकर के वो सारा कुछ नहीं कर पाते हैं और state government का जो है वो वहाँ एक जो वो चाहती थी जो एक dream था उनका जो जिस तरीके से उनको जिस तरीके से वो उसको regulate करना चाहती थी वो regulation आ नहीं पा रहा है for example urban development authorities जैसे building और infrastructure बराना public corporation जिसमें water electricity transportation services देना यह सब सारा कुछ जो है वो role था आपका एक किसी भी जैसे government municipal corporation को ensure करवाना और सब सारा मतलब implement करवाना लेकिन वो उस प्रकार से हो नहीं पा रहा है क्योंकि उनको उतनी ज्यादा autonomy नहीं है ground level के अंदर में और उनको हर चीज के लिए जो है कि permission लेना पड़ता है तो इसमें depolitization भी बहुत जाए increasing depolitization जो है local government के अंदर कुछ दिन कुछ साल पहले से मतलब जी छो यह सबसे भी जो है कि काफी जादा जो एक मतलब एक मुद्दा जो होना चाहिए था उनका proper वो मुद्दा हो नहीं रहा है और उनको independent जो एक operation हम लोग चाहते थे वो चीज वो नहीं पा रहा है और जो हमारा जो larger जो गोल है वो undermine कर गया है तो इस time पे हमें उसके यह इसल सिविक इसूस के उपर जैसे कि for example urban transportation, housing, urban common इनके उपर उनको और ज्यादा autonomy दे और ज्यादा उनको सज़क करे ताकि revenue जह है वो और भी ज्यादा वहां से निकल करके आए और जो local communities हैं और जो local bodies हैं उनको हम लोग और भी ज्यादा decentralized करके और हम लोग उसका फाइदा but the present model of the local governance vesting power is singular in a singular municipality should be re-looked मतलब फिर से देखने की जवरत है कि किस प्रकार से इसको सारे जितने भी जो अलग-अलग municipalities हैं उनके क्या-क्या आपके जो अभी फिलहाल autonomy है और उनको क्या-क्या और बे सकते हैं कि वो और भी बढ़िया तरीके से वो काम कर सकें क्योंकि हमने कुछ दिन पहले भी एक article पढ़ा था कि कितना ज्यादा important हो जाता है ground level पे एक autonomous structure होने का ताकि वो अपने जैसे इंडिया है इंडिया के बाद इस अपने अपना काम कर रही है तो उसमें काफी जादा innovative भी बहुत लोग काम करके लेकर के आते हैं बाहर तो उस जो है कि दीन दियाल अंतियो दिया हो यूजना के बारे में आपको जैसे पता होगा भी कुछ दिन पहले भी आर्टिकल न्यूज में था एक महीने पहले इसको स्कॉच को अवर्नेंस के तुरू इसको अवार्ड मिला है पूट मतलब ऑफॉर्डेबल क्रेडिट और इंट् जो है हमारा वो एक्चली करता क्या है वो करता यह है कि अर्बन ही मिनिस्ट्री आफ हाउसिंग पॉवर्टी एलिविशन के अंतर गतिया आता है और यह स्किल डेवलपमेंट करवाता है लावली हूट अपर्चुनिटीटिस प्रवाइड करवाता है सारे जनता को जो भी इ इंप्लोडमेंट जो है वह आपका जैसे जितने भी जो सैक्wl है जिसे सट्रैजिया कर वाने का है फिर जो प्रचेक है रैपिकर्स युवर जा सब को भी केश प्रकार से लोई प्रेस उनको एक क्लीण निंग दिरीन लृत है और प्रेस्वन के बाद इस उनको देने क्श प सारा कुछ करते हैं ये लूओं भी प्रोवईड कर वाते हैं जैसे की 5 परसेंट से 7 परसेंट सबसीडाइज लोट कर वाते हैं माइक्र एंटरप्राइज के लिए इंडिवीज्वल लोगों के लिए और अगर जैसे से सेल्फ एलप गृप है आपको पता ही होगा बहुत सारे जैसे लोग मतलब एक साथ लोग बहुत सारे लोग जो होते हैं वो एक community बनाते हैं उसके अंदर हो लोग regular meetings करते हैं और फिर वो जो रिजिस्टर भी होनी चाहिए वो चीज उसके अलग criteria पिर अगर shelter homes बनाने हैं homeless के लिए urban society में urban जगह पे तो वो भी यह लोग free of cost जो है उनको funding देते हैं और फिर जो है पैसा पोटल क्या है तो एक centralized IT platform है जिसके अंदर जो interest subvention है जो day nulm है उसके अंतरगत यह आता है जो कि simplify करता है streamline करता है आपका interest subvention और यह और और भी ज्यादा यह offer करता है end to end online solution of processing payment monitoring or tracking of interest subvention और यह portal का जो last में कि design किया गया आपका design और develop किया गया अलहाबाद bank के थूँ तो यह चीज़ थोड़े सी मतलब तीन लाइन का मतलब हमें पता होना चीए बस और किया some and substance of you china dilemma तो इसमें किया अभी देखे चाइना का जैसे जो बढ़ता हुआ हमारा आपको पता ही है कि अभी फिलाहल कितना जादा साउथ चाइना सी में aggressive है हम लोग बहुत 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 हो आपको चाइना के बारे में पता है और इनका नाम अब लिक करके डायेट आंसर में कोट कर सकते हो बिल्कुल authentic है कोई दिक्कती तो यह कहते हैं कि चाइना के एकनोमिक के लिए वह काफी ज़्यादा जरूरी है यह यह यू भी समझता है और साहर इसी वज़े से जो यू का और चाइना का जो पार्टनर से फैपीपी भी पार्टनर से वह 35 परसेंट ऑफ ग्लोबल जीटीपी है यह फिलाल और यू के यू जो है वह काफी कि यह सफिसेंट एक्जांपल होना चाहिए अगर आप समझते हो कि एक यूरोपीन यूनियन के लिए चाइना का महत्वक्या है कि वह जबरदस्ती वह कितना जादा मुस्किल से वह उसको वर्ल्ड ट्रेड और्गनाशन में उसको सामिल करवाया फिर दो 1995 से 2012 के बिच में ज कि वहां से आ रहा है तो उसके वैसे दीरे दीरे जो है टाइम के साथ वो सार चाइना का जो वहां पर रेल्वेंस है वो बढ़ता गया और चाइना नो डाउट एक की ग्लोबल प्लेयर अभी भी बन करके आ रहा है जैसा कि वहां के जॉसफ बोरेल फॉंटेलेस कहते हैं जो ने कहा था वैसा उस टाइम पर फिर उसके बाद ऐसा भी हुआ कि ये तो ये लोग सब ये सब कुछ कह रहे हैं उसके बाद भी बहुत कुछ है लोग ऐसा अलग मतलब ये सब सारा कुछ जो हो रहा है हमारा इधर साउथ चैना सी में इंडिया के साथ प्रॉबलम होंग को सा तो उन्होंने एक स्ट्राटेजिक आउटलोग करके एक मैगजिन एक रिपोर्ट भी पॉबलिस किया था जिसमें उन्होंने लिखा था कि ध्यान से जुनिएगा ये लाइन कि चाइना जो है वो साइमल्टेनियस हमारा कोपलिट्र पार्टनर भी है एकनॉमिक कॉंपर्टी प्रेज़ में है और वह लोग आपको पता ही है कि वह लोग सारा कुछ नौम जो फॉलो करते हैं ऐसे कि उन लोग करीमिया को जो हड़ा था अभी यह लिए उसको कितना दौन विरोध किया था तो यह सब वो लोग का आपना प्रिंसपल है उसके तहत वो लोग आगे चलते ह चैना जो है वो जब आगे बर रहा है तो उसने भी यह चीज को माना है लेकिन उसका इतना ज्यादा अभी एकनोमिकल उसका सिग्निफिकेंस है वर्ल्ड में कि उसको यूरूपेन यूनियन जो है अपने सेक्यूरिटी को अंटर्माइन होता हुआ देखते हुए भी उस चीज लुटियाना यह रश्या कहीं जगह पर यह सब सारे अब इस्टोनिया इस सब सारे कंट्रीज हैं इसके मौन्टरीज में यह बहुत जादा इंपोर्टेंट हो जाता है तो बाल्टिक सी जो है बाल्टिक सी के अंदर अभी कुछ दिन पहले चाइनीज प्यले नेवी और तो जिस वेसे यू जो है काफी ज़्यादा कंसर्ण हुआ था इसके उपर और रश्या से उनकी प्रॉब्लम रहती है फिर चाइना साउच चाना सी के अंदर भी इंडियन ओसिन के अंदर भी जो चाइनीज बिहेवियर उनका रहता है चाइना का भी फिलहाल तो उसके उपर वो लोग देख रहे हैं और यह चीज जो लोग समझ रहे हैं कि कितना जादा अभी प्रॉब्लम मतलब चाइना कर सकता है अगर उसका सिगनिफिकेंस और भी जादा बढ़ गया क्यों तो और उसके अलावा जो चाइनीज एकनॉमी है जो फाइनेंसियल उनका प्रैक्टिसे है वो सब भी एक स्ट्राटेजिक मोटिव के तहाइत है कि किस प्रकार से जैसे उन लोग हमबन डोटा और यह सब सारा कुछ में लोग कबजा करते जा रहे हैं तो अभी उनका जो बेल्ट एंड रोट इनिशेटिव है उसमें भी बहुत ज्यादा जो है कि लोंस देने वाल है ऐसा वो कहते हैं कि इसे कोट किया है उन्होंने एक एक परसन ने कि इसे मोर रियलिस्टिक असर्टिव एंड मल्टी फेसेट अप्रोच हमें ज़रुरत है पैंडमिक के बाद चाइना के प्रती रखने की क्योंकि कोविड नाइंटीन के टाइम पे हमने देखा कि कितना ज चाइना के पास पहले पैंडमिक आ चुका था और वो लोग तीन महीना चार महीना पीछे चल रहा था इसे नॉबर में लोग आ गया था बाकी दुनिया में फैबडी जनवरी में आया तो तीन-चार महीना वो लोग पीछे चला और अब जो है कि वो पूरे अब वो रिकवर तो उनको हमेशा सही रहा है तो यह जो डेमोक्रेटिक डिबेट जो है वो और भी ज़्यादा कोविड-19 के वैसे और भी ज़्यादा गहरा हो गया है वो चीज इन लोग को पता है और जैसा कि हमने पहले डिसकस किया LAC और यह सब सारा कुछ इंडिया के साथ जो प्रॉब् डर लेन उनका यह कहना एक वर्चुल समिट में उन्होंने कहता कि यूरोपियन रिलेशन विच चाइना आर साइमल्टेनियसली वन अव्व दी मोस्स्ट्राटिजिक जो बहुत ज्यादा मतलब स्ट्राटिजिक है और उसके साथ साथ स्ट्राटिजिक होने के साथ साथ तो यह साथ पता चलता है कि यूरोपियन यूनियन को किस प्रकार से एक गाजर दिखा करके चाइना जो है वो अपने साथ में उनको लपेटे हुए है और उस चीज से वो लोग मतलब जैसे यूरोपियन यूनियन भी यह मांगते हैं कि उनको अपना जो फोकस है उसको जाने गा तो यह जो वन बोर्ड वन रोड वन बेल्ट वन रोड इनिशेटिव के थरू वो जो अब डेवलप करेंगे अपना इन्वेस्टमेंट लगा करके रेलवे और यह सब सारा कुछ तो आगे चल कि उनके सेक्यरिटी कंसर्स भी आ सकती है यह यह यूरोपियन कंट्र चाइना इंस्टिट्यूट आफ कॉंटर्प्लरी इंटरनाशनल रिलेस्टन्स वह यह कहते हैं कि कोरोना वार्स पैंडमिक जो है वो वन्स इन सेंचुरी चेंज है उन्होंने एक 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 कुछ आर्टिकल लिखा है जिसके अंदर उन्होंने टाइटल लिखा है कोरोना यूरोपियन स्टार्ट जो है वो काफी ज्यादा फेड कर रहा है तो यह और उसके बाद फिर यूएसे का जो है वो ग्लोबल लिडर्शिप से हाथ पीछे लेना तो इसके वैसे चाइना वो काफी ज्यादा इंपॉर्ट मतलब एडवांटेज मिल गया है और इसके अंदर और भी आगे हम लोग जो बढ़ेंगे अभी तो स्ट्राटेजिक जो हमारा इंट्रेस्ट है चाइना का यूरोपियन प्रोजेक्ट के अंदर में तो वो सब के वज़े से जो यू चाइना लीडर्शिप लेवल जो मीटिंग्स है और भी जितना भी जो जो चाइना का और य नहीं होगा फिर उसके बाद यह भी कहते हैं कि यूरोप यूनाइटेज स्टेट्स हो यूरोप हो या फिर जापान हो ये सब सारा कुछ का कॉमन इंटरेस्ट है कि चाइना को हटाना है लेकिन यूरोप जापान ये सब कुछ कोई भी मतलब चाइना को हटाना नहीं सकते है क्योंकि उनका potential इतना ज्यादा है, मतलब economy का, कि economy के वज़े से उनका जो intention है, China intention is to delay the former by dangling the economic carrot, मतलब कि China, उनका जो intention है कि China को बिल्कुल हटा देना, खतम कर देना, तो वो सब सारा कुछ को China सिर्फ अपना economical जो उसका जो power है, उससे ही उन सब चीज़ को वो लोग रोक पा रहा है, sentiments after the pandemic, अब pandemic के बाद क्या करना है, pandemic के बाद देखे, EU ने साफ बता दिया है, कि हम USA और चाइना के बीच में जो टसल चर रहा है, उसमें हम लोग कोई side नहीं लेंगे, ना USA के तरफ जाएंगे, ना चाहिना के तरफ जाएंगे, क्योंकि उन्होंने ऐसा वहाँ पर ब्यान दिया है, जारी किया है, और European countries भी बहुत सार, companies भी बहुत सारा समस्ती है, उनको ऐसा लगता है कि जो Xi Jinping है, वो इस pandemic के बाद एक अच्छा fundamental reform है, वो लेकर के आएंगे, जैसा कि पहले कि वहाँ के जो rulers रहे हैं, वो लोग भी किये हैं, जो डेंग, वो फिलाल अभी और ज्यादा कम होते जा रहा है, लेकिन फिर भी investment जो है, वो अभी तक कोई और दूसरा space वो लोग खोज नहीं पाएं, तो इसमें जो इंडिया का क्या roll हो सकता है, कि जैसे हर चीज में हम लोग देखते हैं, कि अब इंडिया के लिए काफी अच्छा opportunity है, लेकिन हम लोग ग्रैब तो नहीं कर पाएं अभी तक, वैसी इसमें भी लिखते हैं, कि इंडिया के लिए काफी अच्छा opportunity है, जिसमें कि इंडिया और यू के relationship के बीच में हम लोग अब अच्छा एक अभी start कर सकते हैं, लेकिन उस चीज के लिए हमें, जो है कि सबसे पहल लोग काफी जादा हम लोग से मतलब ट्रेड करने के लिए संबंद बढ़ाने के लिए वो लोग प्रलोबित रहते हैं, तो ये चीज जो है वो लोग समझते हैं ये चीज के उपर में और लेकिन इसके लिए जो है कि दोनों तरफ से और यूरोपेन ये चीज भी मानती है कि इंडिया, इंडो पैसिए में हमाना कितना बड़ा हाथ है और हम लोग इस चीज के अंदर काम कर सकते हैं, फिर हम लोग के पास से हम लोग काफी जादा हम लोग के तरफ रहता है तो इस सब चीज के लिए बढाने के लिए, सिरा को हाथा जरुत है, क्योंकि तब जाकि जो पोस्ट को पैंडिमिक जो है इंडिया को इस सब चीज में स्ट्राटेजिक सिनारियों में एक अच्छा पार्टनर्सिप के लिए हाथ आगे बराने की बहुत जाला ज़रुत है नेक्स्ट इसके आगे जो है वो छोटे-छोटे आर्टिकल्स हैं वो मैं इसके बाद वाले वीडियो में डालता हूँ प्लीज पार्ट्टू देखिएगा क्योंकि वीडियो का जो लैंत है वो काभी बढ़ गया थैंक्यू